हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं विनोद, आप देख रहे हैं Indian Army Technology और मेरी वीडियो बहुत ही ज़्यादा दिन के बाद आ रही है अभी। और करते हैं इस वीडियो को स्टार्ट। यहाँ पे तो मेरे पास एक शूज़ है जो है campus ब्रांड का और campus मैन जो है terminator n के नाम से है ये अभी, और ये आपको अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट दोनों पर ही देखने के लिए मिल जाएगा। जो प्राइस है इसका ये लगभग सत्रह सौ निन्यानवे है और अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट पे लगभग साढ़े चौदह सौ से पंद्रह सौ तक आपको मिल जाएगा। लेकिन मैंने इसको परचेज़ किया CPC जो सेंट्रल पुलिस canteen होती है वहाँ से, तो मुझे लगभग ये ग्यारह सौ दस रुपये में पड़ गया। तो इसका रिव्यू करते हैं अभी। तो रिव्यू के लिए सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं, यहाँ पे नीचे की तरफ से स्टार्ट करते हैं। जो सोल यहाँ पे दिख रहा होगा आपको नीचे का जो मेन मटेरियल है नीचे वाला, तो यहाँ पे एंटी स्किड आपको दिख रहा होगा लिखा हुआ है यहाँ पे, थोड़ा फोकस कर लेता हूँ। तो एंटी स्किड यहाँ पे शो हो रहा होगा आपको। तो इसमें जो खांचे बने हुए हैं कुछ इस तरह से बने हुए हैं कि मतलब जो नॉर्मल जहाँ पे आप फिसलने के चांस हैं आपके, वहाँ आप नहीं फिसलोगे। और यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ब्रांडिंग, जो campus की ब्रांडिंग है, और यहाँ पे campus लिखा हुआ दिख रहा होगा। और पीछे की तरफ ही जिस तरह से किसी फोर्स के अगर आपने जो किल बूट होते हैं वहाँ पे एक खांचा बना हुआ होता है उस तरह का, जिस तरह से घोड़े के पाँव के नीचे जो नाल लगी होती है उसी तरह का सेम यहाँ पे ये बनाया गया, आप देख सकते हो यहाँ पे। और थोड़े से साइड से अगर सोल को ही देखें नीचे वाले को, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है, ये सॉफ्ट है, लेकिन जो नीचे का हिस्सा था वो थोड़ा हार्ड था। यहाँ पे लुक की लुक वाइज बात करें थोड़ी सी यहाँ पे फोकस की दिक्कत हो रही है, तो यहाँ पे ये जो है बहुत ही अमेजिंग लगता है देखने में, जब आपका शूज़ जब दिखेगा तो ये अमेजिंग दिखती है ये चीज़ जो है ये, क्योंकि अलग से साइन कर रहा है। यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा स्पोर्ट लेवल, और यहाँ पे ऊपर की तरफ campus की ब्रांडिंग आपको देखने के लिए मिल जाएगी। और जो यहाँ पे मेन जो चीज़ है, जो क्लोज़र टाइप है इसका, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा क्लोज किस तरह से करते हैं, वो है लेस टाइप है इसमें यूज़ किया गया। और जो आपको हिल टाइप है यहाँ पे बिल्कुल फ्लैट है, ये जैसे हिल है यहाँ पे तो ये बिल्कुल फ्लैट है, इसमें कोई ज़्यादा दिक्कत आपको चलने वाली नहीं आएगी। और वाटर जो रेजिस्टेंट है ये बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ये जो आपको दिख रहा होगा यहाँ पे ये हिस्सा, तो ये बना हुआ है मैस का, मतलब एक तरह की जाली का बना हुआ है, तो ये पानी को मतलब पानी में जाओगे तो आपके पाँव भीग जाएंगे और ये शूज़ भी गिल्ला हो जाएगा। और यहाँ पे साइड में आपको देखने के लिए मिलेगा कुछ इस तरह का, ये प्लास्टिक जैसा है लेकिन आर्टिफिशियल लेदर भी आप इसको बोल सकते हैं। यहाँ से लेके जो यहाँ तक का हिस्सा है वो बिल्कुल आर्टिफिशियल लेदर है, और बाकी इसमें ज़्यादा कुछ तो नहीं है। जैसे आपको दिख रहा होगा यहाँ पे active foam in sole, active foam की बात कर रहे हैं, ये मेमोरी फोम है, यहाँ पे ये बाहर नहीं निकल सकता, यहाँ पे ये चिपकाया हुआ है इन्होंने, मैं इसको इसलिए नहीं निकाल रहा। ये मेमोरी फोम है, मेमोरी फोम है। जैसे कि आप मेमोरी फोम को प्रेस करते हैं तो वो थोड़ी देर बाद क्या अपने आप ही अपनी जो पुराने वाली पोजीशन होती है उसमें आ जाता है। और इस तरफ आप देखें इसको, जो लेस है इसका, लेस में सबसे अच्छी चीज़ मेरे को ये लगी, इसमें जो वाइट कलर की लाइनिंग दी गई है वो सबसे अमेजिंग है। और बाकी यहाँ पे ब्रांडिंग आपको जो इसकी टंग है, यहाँ पे campus की ब्रांडिंग है। और नंबर की बात करें तो यहाँ पे इंडिया यूके का जो है टेन नंबर है।
और इसके वेट की बात करें तो ये थोड़े से हैवी होने वाले हैं क्योंकि एक जो पीस है लगभग 300 ग्राम का है तो लगभग ये 600 ग्राम के हैं दोनों शूज़। अगर आप सोच रहे हो बिल्कुल हल्के होंगे तो हल्के नहीं है ये, उस हिसाब से। तो ठीक है दोस्तों, मेरी छोटी सी वीडियो थी। अगर ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो करें लाइक, साथ में करें शेयर। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।